पटना में दुर्गा पूजा के लिए अब तमाम तयारिया पूरी कर ली गई है, पटना में जगव जगव पर अब सुरक्षा व्यवस्था को मुस्तैद किया जा रहा है, वहीं पटना की ट्राफिक व्यवस्था को लेकर अब तमाम चीज़ें जो हैं वो सुदिर्ड की जा है अब पत्ना में एक नई पहल जो हर बार रहती थी पत्ना के तमाम जो एंसी सी कैड़ेट्स हैं वो सरकों पर उतरेंगे और वो ट्रैफिक जो है वेवस्था को समा लेंगे साथ साथ क्राउड कंट्रोलिंग की भी वेवस्था वो को देखेंगे हमारे साथ इस तमाम ववस्था को देखने के लिए NCC और NCC उरान और Community Traffic Police के संयोजक जो है धीरजी मौझूद है किस तरीके से इस वार की पूरी ववस्था रहेगी देखिए जो राष्ट सेवा के लिए संकल्पित है NCC संगठन भारत की इकलोती और सबसे बहतर संगठन है वो प्रतेकवर्ष करती थी इस बार जो चेंजेज हुआ है NCC के साथ साथ स्काउट एंड गाइड वह भी एक बहतर इवा संगठन है अपने भारत में और स्काउट एंड गाइड में जो वड़िये इवा होते हैं उनको रॉबर कहा जाता है वो हैं और जो कम्मुनिटी पुलिस के जवान जो अनुभवी हैं उनकी तैनाती कुल मिलाकर के संख्या साथ सो चालीस लोग की तैनाती की गई है इस बार जो अलग है भीर नियंतरन, विमन रिस्क रिडक्शन टीम, किवार्टी, फर्स्ट रिस्पॉंडर का जो काम करते थे पिछले दफा इस बार जो अलग डेपुटेशन कुछ नए लोगों की हुई है राज्य सरकार और एंडिये में की जो सबसे बड़ी स्कीम के तहत आपदा मित्र जो तयार किये गये जिनको परिपक किया गया है आपदा के दोरान आपदा के बाद जो अपरात्मिक किसा के लिए उनकी भी प्रतिनिक्टी इस बार की गयी है कंट्रोल रूम एक छोटा सा बनाया गया है सारे लगभग सारे post पे कुछ post पे नहीं बना गये है वहाँ पर अपने first responder के रूप में जो आपदा मित्र प्रशिक्षन के तहत वो प्रशिक्षित है वो प्रात्मिक उप्चार भी करेंगे और जो भीर में अपने परिवार से विखर गया चूकि भीर का कोई रूप नहीं होता है वो अनेको रूप में आपको दिखेगा उसमें स से पर्स गायब कर दिया जाएगा चैन स्नेचिंग हो जाएगा फिर आप अपने परिवार से भी खर जाएंगे आपको फिर चक्कर आने लगेगा कभी किसी चीज से हाथ कट गया यह सब चीजे होते रहती हैं तो इन सभी चीजों को टेकल करना सबसे प्रात्मिक हमारा प्र अधियोग करना उनको हर 3-4 घंटे के बाद रात्री तक रात्री के बाद पुलीसिंग की भी संख्या कम रहती है और हमारे तो जितने भी कैड़ेट्स स्काउट और गाइड है वो तो दस बज़े निकल जाएंगे एक्शुल भीर दस बज़े के बाद आता है पटना में तो और पूरी रात्री के लिए लगभग 200 अनुभवी कम्मुनिटी ट्राफिक पुलीस के प्रतिनिक्ति की गई है जो पूरी रात जग्के भीर नियंतरर और सभी कारियों में ध्यान देंगे तमाम जो वॉलेंटियर है इन लोग को क्या पैसा दिया जाता है प्योर वॉलेंट यही सबसे खुबसूरत बिहार के इवाओं का एक छवी है जो पूरे भारत में कृत्मान है कि पिछले साथ आठ वर्सों से कम्मुनिटी पुलीसिंग के तहत निशुल्क वॉलेंटियरी सर्विस दे रहे हैं ना तो उन्हें हम जोर दबरश्ति करते हैं ना तो एंसीसी उन बावजूत भी उनके चेहरे पे वो मुस्कुराहाट वो खुसी वो आत्म विश्वास वो बुरा बहतर लिखता है डाक मंगला काफी क्राउडेड एडिया है वहाँ पे किस तरीके से देखे हैं लेकिन इसके अलावा भी ज्यादा क्राउड आज कल पिछले तीन वर्सों से जो फील कर रहा राजा बजार जगदे उपत रुकन पूरा वहाँ तो पूरा चौक हो जाता है चुकि सब लोगों की नजर डाक मंगला पे रहती है तो अल्रेडी उस पर रिइंफोर्समेंट इतनी बहतर बेवस्था रहती है कि वहाँ पे कंट्रोल हो जा रहा है लेकिन ज उसको भी बड़ा खुबसूरत तरीके से ये कम्मुनिटी पुलीस और पुलीस तो लगी ही रहती है हम उनको असिस्ट करते हैं कम्मुनिटी पुलीस अपना पुलीसिंग करके बहतर और सुगम इंतजाम करते है इनका ड्रेस कोड एन्सिसी कैडट्स जो है बिलकुल खाकी एन्सिसी के उनिफर्म बे रहेंगे चुकि एन्सिसी तीनों विंगो को दर्शाती है नेवी और एयर फोर्स तो नेवी का पुसाक उजला रंग का होता है वाइट कलर का और ग्रे कलर का एयर फोर्स का होता है तो ये तीनों पुसाक न्सिसी के लिए डेडिकेटेड है ये का प्रस्तो neither दूसरा स्काउट का भी ग्रें होता है वर जो आउड ग्रेंट के वड़ी होते हैं उनका भी रेस्प वाले ही होता है और इसके अलावा जो मुनिटि पुलिस Hälar हों हरे रंके टी-शट पे आपको दिखेंगे हरे रंकी टी-शट इसलिए क्राउड कंट्रोल के लिए जाने जाते हैं तो बहुत कॉंप्लिकेटेट टी-शट पेंट का इस्तमाल नहीं किया जा सकता है देखें तमाम जो व्यवस्था है और जो वॉलेंटियर हैं यह लोग यहाँ पे इन लोग की ब्रिफिंग चल रही थी और इस दारान जो है अब इन लोग को ट्रेनिंग दिया जा रहा है कि किस तरीके से तमाम चौक चौरा पर ट्राफिक को सुगम बनाएं क्राउड कंट्रोल करें और जो जो